इद के मुबारक मौके पर भी पाकिस्तान अपनी नापाक हरकतों से बाज नहीं आया जम्मु कश्मीर के नौशेरा सेक्टर में पाकिस्तान ने इद के पाक मौके पर सीमा पार से जम कर गोलिबारी की इस गोली बारी में विकास गुरुंग नाम के सेना के जवान शहीद हो गए देशबर में आज इद का पवित्र तेवार मनाया जा रहा है पियम मोदी ने ट्वेट का लोगों को बधाई दी इद पहले शुक्रवार के दिन मनाई जानी थे लेकिन शुक्रवार को चांट का दीदार नहीं होने के चलते ये शनिवार को मनाई जा रही है दिल्ली एंसियार की हवा चोथे दिन भी जहरेली बनी हुई है फिलहाल हवा की गुर्वत्ता में थोड़ा सुधार दर्ज किया गया है दिल्ली हाई कोड की फटकार के बाद तीनों MCD ने बड़े दर्जे पर दिल्ली में पानी का छड़काओ किया गौरी लंकेज की हत्या के आरोप में गिरफतार परशुराम वागमोरे ने सुईकार किया है कि उसने हिंदु धर्म की आलोचना करने के चलते ही गौरी लंकेज की हत्या की थी जाज टीम के अनुसार गिरोह के निशाने पर अभी भी देश भर की 26 ऐसी सक्सियते हैं जो हिंदुत विरोधी है इराग के शहर मोसुल में लंबे समय से परंपरा है कि बच्चे इदुल फितर पर पटाखे और खिलोने वाली बंदूग के साथ खेलते हैं लेकिन अभी राकियों ने इस परंपरा को ना मनाने का फैसला किया है